हेलो दोस्तों, नमस्ते, गुड मॉर्निंग। मैं काजोल आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने चैनल IQ mentor पर। आज तारीख है 9 जुलाई 2021 और मैं आपके लिए करंट अफेयर के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके फिर से हाजिर हो गई हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो आप हमारे चैनल में करंट अफेयर के साथ साथ स्टैटिक्स के भी पढ़ सकते हैं, जो कि बेस्ड है आपके लेटेस्ट एग्जामिनेशन ट्रेंड पर। तो आज के सेशन की शुरुआत करने से पहले मैं बोलना चाहूँगी कि वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आप हमारे आने वाले लेटेस्ट वीडियो को सबसे पहले देख सकें। तो आपका टाइम वेस्ट किए बिना आइए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं और देखते हैं आज का हमारा पहला प्रश्न क्या है। तो आज का हमारा पहला प्रश्न है कि विश्व चॉकलेट दिवस कब मनाया गया है? तो इसका सही आंसर है 7 जुलाई। जी हाँ दोस्तों, विश्व चॉकलेट दिवस हर साल 7 जुलाई को मनाया जाता है और यह दिन हमारे जीवन में चॉकलेट के अस्तित्व का जश्न मनाने के लिए मनाया जाता है और पहली बार दोस्तों 2009 में मनाया गया था। तो हमारा अगला प्रश्न है कि भारत का दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम किस शहर में बन रहा है? तो इसका सही आंसर है जयपुर। जी हाँ दोस्तों, भारत का दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम जो है वो जयपुर में बन रहा है और भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी बीसीसीआई ने राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन यानी आरसीए को 100 करोड़ रुपए का वित्तीय अनुदान जारी किया है, जिसका उपयोग भारत का दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बनाने के लिए किया जाएगा। और दोस्तों, भारत का बड़ा स्टेडियम नरेंद्र मोदी स्टेडियम है जो कि अहमदाबाद में है। और हमारा अगला क्वेश्चन दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसे आप डबल स्टार बना लीजिए, खास करके जो एनटीपीसी रेलवे का एग्जाम देने जा रहे हैं, UPSI का एग्जाम देने जा रहे हैं या एसएससी का एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो दोस्तों गारंटी है कि आपके एग्जामिनेशन पेपर में ये क्वेश्चन छपा हुआ मिलेगा। तो आप इसका प्रॉपर तरीके से नोट डाउन जरूर कीजिएगा। तो आदिवासी आय बढ़ाने के लिए बोल्ड परियोजना किसने लॉन्च किया है? तो इसका सही आंसर है केवीआईसी। जी हाँ दोस्तों, केवीआईसी ने आदिवासी आय बढ़ाने के लिए बोल्ड परियोजना जो है वो लॉन्च किया है। तो दोस्तों केवीआईसी ने शुष्क और अर्ध शुष्क भूमि क्षेत्रों में बांस आधारित हरे पैच बनाने के लिए प्रोजेक्ट बोल्ड जो है वो लॉन्च किया है और इस परियोजना के तहत विशेष बांस प्रजातियों के 5000 पौधे यानी बम्बूसा टुल्डा और बम्बूसा पॉलीमोर्फा को लगभग 16 एकड़ में खाली ग्राम पंचायत भूमि में लगाया गया है। और दोस्तों यहाँ से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि केवीआईसी की स्थापना कब की गई? तो 1956 में, और केवीआईसी का मुख्यालय जो कि मुंबई में है। और दोस्तों अभी वर्तमान समय में केवीआईसी के अध्यक्ष कौन है? तो विनय कुमार सक्सेना। कौन है दोस्तों? विनय कुमार सक्सेना। और हमारा अगला प्रश्न है कि किस अभिनेता का 98 वर्ष की उम्र में निधन हो गया है? तो इसका सही आंसर है दिलीप कुमार। जी हाँ दोस्तों, दिलीप कुमार का 98 वर्ष की उम्र में निधन हो गया है।
और दोस्तों दिलीप कुमार का असली नाम जो है वो मोहम्मद यूसुफ खान था और इनका जन्म 11 दिसंबर 1922 को पाकिस्तान में हुआ था। और दिलीप कुमार ने अपनी एक्टिंग की जो शुरुआत है वो 1944 में फिल्म ज्वार भाटा से किया था। तो हमारा अगला प्रश्न है कि दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष स्वाति मालीवाल और उनकी टीम का कार्यकाल कितने साल के लिए बढ़ा दिया है? तो इसका सही आंसर है तीन साल। जी हाँ दोस्तों, दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष स्वाति मालीवाल और उनकी टीम का जो कार्यकाल है वो तीन साल के लिए बढ़ा दिया गया है। और दिल्ली महिला आयोग का पुनर्गठन जो है 2015 और 18 के लिए किया गया था और इसके बाद 2018 से 21 तक के लिए दूसरी बार कार्यकाल को बढ़ाया गया था। और दोस्तों अब जो है वो तीसरी बार 2021 से 2024 तक के लिए कार्यकाल जो है वो बढ़ा दिया गया है। और हमारा अगला क्वेश्चन है कि आईसीसी महिला वनडे रैंकिंग में कौन सी भारतीय बल्लेबाज रैंकिंग में पहले पायदान पर पहुंची है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों मिताली राज। जी हाँ दोस्तों, मिताली राज जो है वो आईसीसी महिला वनडे रैंकिंग में भारतीय बल्लेबाज रैंकिंग में पहले पायदान पर पहुंची है। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसे आप डबल स्टार बना लीजिए। खास करके सुपर टेट या भी किसी भी शिक्षा भर्ती की जो तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों गारंटी है आपकी एग्जामिनेशन पेपर में छपा हुआ मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, आईसीसी ने हाल ही में महिला की ताज़ा वनडे रैंकिंग जारी की है, जिसमें दोस्तों बल्लेबाजी रैंकिंग में भारतीय कप्तान मिताली राज जो है वो फिर से नंबर वन एक बल्लेबाजी बन गई हैं। और हमारा अगला क्वेश्चन है कि अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने टी ट्वेंटी टीम का नया कप्तान किसे नियुक्त किया है? तो इसका सही आंसर है राशिद खान। जी हाँ दोस्तों, अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने टी ट्वेंटी का नया कप्तान जो है वो राशिद खान को नियुक्त किया है। तो दोस्तों अगर हम अफगानिस्तान की स्टैटिक जीके की बात कर लेते हैं तो अफगानिस्तान की जो राजधानी है वो काबुल है और करेंसी क्या है तो अफगान अफगानी है। इसके अलावा दोस्तों वर्तमान में अफगानिस्तान के राष्ट्रपति कौन है तो अशरफ गानी है। कौन है दोस्तों? अशरफ गानी है। तो हमारा अगला प्रश्न है कि खादी प्राकृतिक पेंट के ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो इसका सही आंसर है नितिन गडकरी। जी हाँ दोस्तों, नितिन गडकरी को खादी प्राकृतिक पेंट के ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। इसके अलावा हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने चीन, थाईलैंड, कोरिया और अन्य तीन देशों से तांबे के कुछ उत्पादों के आयात पर एंटी डंपिंग ड्यूटी नहीं लगाने का फैसला किया है? तो इसका सही आंसर है भारत। जी हाँ दोस्तों, हाल ही में भारत ने चीन, थाईलैंड, कोरिया और अन्य देशों से तांबे के कुछ उत्पादों के आयात पर एंटी डंपिंग ड्यूटी नहीं लगाने का फैसला किया है। तो आइए जान लेते हैं एंटी डंपिंग ड्यूटी क्या है। तो इसका अभिप्राय है किसी देश के निर्माता द्वारा किसी उत्पाद को या तो उसकी घरेलू कीमत से नीचे या फिर उत्पाद लागत से कम कीमत पर किसी दूसरे देश में निर्यात करना है।
और हमारा अगला प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने कोरोना महामारी के प्रकोप को देखते हुए इस माह होने वाली कांवड़ यात्रा पर रोक लगा दी है? तो इसका सही आंसर है उत्तराखंड। जी हाँ दोस्तों, उत्तराखंड राज्य सरकार ने कोरोना महामारी के प्रकोप को देखते हुए इस माह होने वाली कांवड़ यात्रा पर रोक लगा दी है। और दोस्तों, प्रदेश में लगातार दूसरी साल कांवड़ यात्रा को स्थगित की गई है। इसके अलावा दोस्तों, अभी हमने उत्तराखंड के बारे में पढ़ा है, तो आइए हम उत्तराखंड के स्टैटिक जीके को देख लेते हैं और साथ ही साथ उन सारे पॉइंट्स को कवर करेंगे जहां से आपके एग्जामिनेशन में प्रश्न बन सकता है। तो दोस्तों, अगर आपसे पूछता है कि उत्तराखंड की स्थापना कब की गई, तो 9 नवंबर 2000 को किया गया और इसकी राजधानी क्या है, तो देहरादून और ग्रीष्मकालीन जो राजधानी है वो गैरसैंण है। इसके अलावा दोस्तों, मुख्यमंत्री कौन है, तो पुष्कर सिंह धामी है और राज्यपाल कौन है, तो बेबी रानी मौर्य है। इसके अलावा यहाँ पे दोस्तों कुछ राष्ट्रीय उद्यान पाया जाता है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, खास करके सुपर टेट से दोस्तों यहाँ पर सीधा सीधा क्वेश्चन बनता है, तो आप इसका प्रॉपर तरीके से नोट डाउन जरूर कीजिएगा। तो जो राष्ट्रीय उद्यान है वो गंगोत्री नेशनल पार्क है, राजाजी नेशनल पार्क और जिम कार्बोनेट नेशनल पार्क जो कि नैनीताल में है। और इसके अलावा दोस्तों फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान है जो कि चमोली में है और नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान है जिसको दोस्तों 1988 में यूनेस्को में शामिल किया गया है। और मनरेगा में कार्य दिनों को 100 से बढ़ाकर 150 दिन कर दिया है। और उत्तराखंड ने शिवलिंग रेज की प्रजातियों के संरक्षण के लिए बॉटनिक गार्डन बनाया गया है। साथ ही साथ छात्रों को किताबों का पैसा देने की घोषणा की गई है। और इसके अलावा दोस्तों अभी हाल ही में ग्लेशियर टूटने से तबाही हुई है, कहाँ हुई है, तो दोस्तों उत्तराखंड में। और उत्तराखंड में घरों घरों की पहचान चेलिक नामक योजना भी जो है वो चलाई गई है। और साथ ही साथ दोस्तों आईआईटी रुड़की में ड्रोन रिसर्च के लिए आधुनिक केंद्र का उद्घाटन भी किया गया है। और भारत के पहले वन चिकित्सा केंद्र का उद्घाटन कहाँ हुआ है, तो दोस्तों उत्तराखंड में हुआ है। और एक राष्ट्र एक राशन कार्ड प्रणाली लागू करने वाला सत्रहवां जो राज्य है वो उत्तराखंड बन गया है। इसके अलावा दोस्तों फूलदेही त्यौहार जो है वो उत्तराखंड में मनाया गया है। और साथ ही साथ उत्तराखंड के सभी सरकारी कार्यालय को बंद करने का निर्णय भी लिया गया है। तो दोस्तों ये थे आज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके आने वाले एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है और यहाँ से आपके 4 से 5 नंबर जो है वो फिक्स होने वाले हैं। तो अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो का पीडीएफ चाहते हैं तो आप हमें 7268009584 पर आप हमें कैपिटल लेटर में ज्वाइन लिखकर भेज सकते हैं और आप हमारे व्हाट्सअप ग्रुप को ज्वाइन कर लेंगे, जहां पर दोस्तों आपको अपकमिंग एग्जाम की डिटेल्स, नोट्स, पीडीएफ सब कुछ फ्री में दिया जाता है, जिसका आप फ़ायदा उठा सकते हैं। साथ ही साथ आप हमारे इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों thank you so much for watching video. Have a nice day and bye bye.